तो बंदूक भी का भी बस यही काम है। नक्सली वगैरह है सब ना, ये जहां बंदूक की गोली खरीदते होंगे सब, गोलियां को पानी में खौला के दे दे लोग, तो उसके अंदर का बारूद मेहरा जाएगा। देखिए बंदूक बनाने के लिए जरूरी क्या होता है, देखिए बंदूक बनाने के लिए जरूरी क्या होता है, बंदूक हल्का होना चाहिए। क्या होना चाहिए? हल्का होना। दूसरा, उस पर जंग नहीं लगना चाहिए। तीसरा, वो हीट बर्दाश्त कर सके। बंदूक क्या बर्दाश्त कर सके? हीट। बंदूक में दम नहीं होता है, गोली अपने दम पे जाती है। बंदूक की कोई औकात नहीं है। बंदूक का बस इतना है कि गोली को रखने का वो जगह देता है और गोली के पीछे आग लगा देता है। जिस सिद्धांत पे रॉकेट उड़ता है ना, तो रॉकेट उड़ाने के लिए जितना जरूरत बोतल का है ना, बोतल क्या करता है, वो सीधा रास्ता दे देता है, बाकी तो आग आप खुद मारते हैं। तो बंदूक भी का भी बस यही काम है कि रास्ता दे देता है सीधा, बाकी जब हम लोग इसे ट्रिगर दबाते हैं ना, तो बस वो पीछे जाके चिंगारी पैदा कर देता है। बाकी बंदूक की गोली अपने दम पे जाती है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? जैसे नक्सली वगैरह है सब ना, ये जहां बंदूक की गोली खरीदते होंगे सब ना, तो भारत सरकार को भी ना उन लोगों को कहना चाहिए कि जहां गोली बिकता है ना, गोलियां को पानी में खौला के दे दे लोग। जब बंदूक की गोली को पानी में खौला देते हैं ना, आधा घंटा खौला देकर ठंडा कर दीजिएगा तो उसके अंदर का बारूद मेहरा जाएगा। अब चिंगारी मारिएगा तो उसी में रह जाएगा। बंदूक के पास कोई दम नहीं होता है, कोई दम नहीं। जितना लंबा गोली उतने दूर तक जाएगा यहाँ पर। बस बंदूक में क्या होता है, आग लगता है। इसलिए हमें बंदूक ऐसा बनाना होता है जो हल्का हो, जंग ना लगे और कितनी भी गर्मी बर्दाश्त कर लेंगे। सस्तावा बंदूक बना देंगे, चार गोली के बाद मुंह है उसका फट जाएगा। इसे समझ आ गया कि नहीं आ गया? हाथे में भड़क जाएगा यहाँ पे, हाथ जल जाएगा यहाँ पे।